Hello Viewrs, हर हर महादेव। श्रावणी शिवरात्रि आ रही है जो कि 6 अगस्त को है। उसके लिए पार्थिव शिवलिंग निर्माण करना है, जैसा कि पंडित Pradeep Mishra जी ने बताया है। तो आप सभी ये पूछ रहे थे कि भाई, जैसे कि उन्होंने बताया है कि ब्राह्मण है तो safed mitti से पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करें, वैश्य हैं तो peeli mitti, क्षत्रिय हैं तो lal mitti. तो आप सभी के जो क्वेश्चन है उनका सॉल्यूशन मिल गया है। आज उन्होंने अपनी कथा में ये बताया है कि यदि आपके पास lal mitti नहीं है, जो कि क्षत्रिय के लिए यूज़ होनी है, तो आपके पास जो भी मिट्टी है आप उसमें लाल चंदन लगा के पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करें। और यदि आपके पास safed mitti नहीं है, जो कि ब्राह्मण को बनानी है, तो यदि आप ब्राह्मण हैं और आपके पास safed mitti नहीं है तो आपके पास जो भी मिट्टी है उसमें आप अबीर लगा दें। यदि आप वैश्य हैं, आपके पास peeli mitti नहीं है, तो आप उसमें हल्दी लगा दें, पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करें। इसी तरीके से आप पार्थिव शिवलिंग में थोड़ी सी काली मिर्च पीस कर ज़रूर उसमें मिलाएं। इसके बाद आप पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करें। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हर महीने शिवरात्रि आती है, पर विशेष महत्व श्रावणी शिवरात्रि का है। श्रावणी शिवरात्रि के दिन यह पार्थिव शिवलिंग बनाकर अभिषेक अवश्य करें। और याद रहे कि आप पार्थिव शिवलिंग की शाम को पूजा करेंगे, जो कि सात बजे करनी है, तो काली मिर्च के 21 दाने अवश्य चढ़ाएं। और ये 21 दाने परिवार के एक एक सदस्य से अवश्य चढ़वाएं, चाहे वो छोटा सा बच्चा क्यों ना हो, आप उसके हाथ ये अवश्य कराएं। शिव पुराण के अनुसार काली मिर्ची रोग मुक्ति देती है। शिव महापुराण के अनुसार जो श्रावणी शिवरात्रि के दिन पार्थिव शिवलिंग बनाकर उसका अभिषेक पूजा करता है, उसके यहाँ कभी रोग नहीं हो सकता, ऐसा महाशिव पुराण में बताया गया है। यदि ये वीडियो पसंद आता है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। हर हर महादेव, घर घर महादेव।